नमस्ते छात्रों, मैं हूं Sunil Darekar. Anmol Gyan में आपका स्वागत है। Dasvi Kaksha Hindi पुनर्रचित पाठ्यक्रम दो हज़ार अठारह Vyakaran विभाग। हाँ, Vyakaran Dasvi Kaksha के लिए कौन कौन सा है ये इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलो चलते हैं Vyakaran की ओर। देखो कि भाषा अध्ययन ऐसा शब्द यहाँ इस्तेमाल हुआ है, मतलब यही है Vyakaran. ठीक है, तो Vyakaran Vyakaran के कुल मिलाकर ग्यारह प्रकार यहाँ दिए हुए हैं। मतलब छात्रों को ग्यारह प्रकार Vyakaran का अध्ययन करना होगा। उसमें से पहला जो है विकारी शब्द और उनके भेद, है ना। मतलब शब्द के जो भेद है, पहला उनमें से है विकारी शब्द और दूसरा है अविकारी शब्द, जिन्हें हम अव्यय भी कहते हैं। ठीक है, अब विकारी शब्दों में हमें इन चीजों का मतलब इन शब्दों का अध्ययन करना है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। और अविकारी जो है अव्यय है, इनका भी हमें अध्ययन करना है। अब तीसरा जो क्रमांक है क्रिया के काल। जो क्रिया के काल है, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल, इनके बारे में जानकारी लेनी है। चार क्रमांक संधि है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। पांच प्रकार वाक्य के प्रकार है, रचना की दृष्टि से वाक्य के प्रकार और अर्थ की दृष्टि से वाक्य के प्रकार। छह मुहावरों का प्रयोग। सात वाक्य शुद्धिकरण। आठ सहायक क्रिया पहचानना। नौ प्रेरणार्थक क्रिया पहचानना। दस कारक और ग्यारह जो है विराम चिन्ह है। इस प्रकार Vyakaran का हमें अध्ययन करना होगा। कुल मिलाकर ग्यारह प्रकार है। तो ये Vyakaran जो है ये अठारह अंक के लिए है। धन्यवाद।